तो आज हम डिसकस करने वाले अपना अगला चैप्टर फ्रेक्शन है जिसका नाम ठीक है तो फ्रेक्शन में क्या है बहुत सारे कोशाइं जो है वह आते हैं कॉम्पिटेटिटिव एक्जाम में फ्रेक्शन के तो आपको इसका बेसिक जानना बहुत जरूरी है ठीक है तो हम मबात हैं पहली बाद तो यह जान लिए जिए कि तरह क्सिंटेस कितने तरह क्यों होते हैं फ्रेक्शन जो है वह वह उपन वाइइ खालin झाल य ओस्पान फ्रेक्शन टीक है कोई है जो कि X य एक शップन ऑं के अगर लिखी हुई है ठीक है तो आब उसको दीख़न के आ बार आता है आपका decimal fraction decimal fraction वो होता है जिसमें की decimal लगा और जिसको हम पॉइंट बोलते हैं या फिर देशमल जिसको बोलते है ठीक है decimal fraction is whose denominator is 10 और a multiple of 10 या तो उसका denominator 10 हो तो automatically यहां पर 0 को हटाएंगे तो 0.3 हो जाएगा है ना यहां से 0 को हटाएंगे तो 0.04 हो जाएगा उसके बाद upon 7 upon 1000 तो यह 0.007 हो जाएगा ठीक है और दूसरी बात जब आप किसी भी value को divide करते हैं और simple fraction can also be a decimal fraction अब अगर यहां से आप इसको 2 को divide करेंगे 3 से तो यह भी decimal के form में आ जाएगा और फिर क्या होगा यह भी decimal fraction हो जागा इसका मतलब है कि simple fraction जो है decimal fraction हो सकता है चलिए उसके बाद आता है आपका continued fraction तो continued fraction क्या होता है जिसमें कि आप divide करते जाएं करते जाएं करते जाएं करते जाएं जो value वो आंजर आता रहेगा आता रहेगा रिपीट होता रहेगा या फिर mix form में आता रहेगा ठीक है तो इसका क्या answer है इसके example क्या है जैसे कि यह ठीक है तो यह क्या हो जाएगा यह एक example है continued fraction का तो यह continued है देखिए यहांसे 1 upon 1 plus 1 upon 1 plus 1 upon 1 upon 4 ठीक है तो एक example है उसके बाद देखते है recurring decimal fraction recurring माने होता है बार बार आना ठीक है तो recurring का मतलब होता है बार बार आना तो अब जब आप 1 को 3 से divide करेंगे तो क्या आएगी value आपके पास 0.3333333 and so on so it means that 3 जो है वो repeat हो रहा है तो हम क्या करते हैं इसको short form में लिखने के लिए या फिर अपनी सहूलियत से लिखने के लिए हम 3 के उपर ऐसे बार लगा देते हैं तो 0.3 तो यह ऐसे लिखा जाएगा ठीक है और example देख लिए decimal fraction चलिए आगे चलते हैं अब recurring decimal fraction में भी दो तरह के fractions होते हैं एक perfect recurring and then mixed recurring अब perfect recurring में क्या होता है कि जो value होती है वो same ही repeat होती है जैसे कि आप 53 repeat हो रहा है फिर 53 repeat हो रहा है फिर 53 repeat हो रहा है तो हम इसको कैसे लेख सकते हैं 0.53 ठीक है और एक mix recurring में होता है कोई भी कुछ भी repeat होता रहेगा देखिए जैसे कि mix recurring का example है आपके पास 265 फिर 6565 तो इसमें repeat क्या हो रहा है आप देखेंगे तो 2 repeat नहीं हो रहा है 65 repeat हो रहा है mix recurring decimal fraction चलिए आगे चलते हैं अब इसमें पांस तरह के questions होते हैं एक तो comparing करने वाले बहुत असान होते हैं continued वाले है ना फिर उसके बाद recurring decimal fraction फिर word problems होते हैं कुछ और कुछ miscellaneous कुछ mix तरह कें जिनके कोई specific टाइप नहीं है चलिए तो फिर आगे देखते हैं अब type 1 comparison वाले देख लेते हैं देखिए अब इसमें क्या है कि यह आपको series दे रखिए 5 upon 13 3 upon 13 7 upon 13 and then 9 upon 13 तो आपको इसमें पता लगाना है कि सबसे छोटा number कौन सा है ठीक है अब चलिए इसमें एक बात ध्यान रख लेते हैं यह होता है उपर वाला जो होता है वह होता है numerator ठीक है उपर वाला जो होता है उसको क्या बोलते हैं उपर वाले को बोलते हैं numerator numerator और नीचे वाले कम बोलते हैं denominator ठीक है तो अब देखिए जब denominator same हो ठीक है ना आपके इसमें सारे denominator same है तो आपको बोला है कि बड़ा sorry छोटा कौन सा होगा तो denominator तो सब के सेम है तो फिर जिसका जिसका numerator सबसे छोटा होगा, वही आपका जो है, वो छोटा होगा, ठीक है, वही आपकी सबसे smaller value को hold करेगा, चलिए, तो यही इसमें लेखा हुआ है, denominator are same, अब देखिए, which is greatest and smallest, अब इसमें greatest भी find करना और smallest भी find करना है, इसमें क्या देखिए, इसमें ना तो numerator same है, ना ही, है ना, तो जिसका denominator सबसे छोटा होगा, वही सबसे बड़ा होगा, ठीक है, देखो, और जिसका denominator सबसे बड़ा होगा, वही सबसे छोटा होगा, इसमें उल्टा हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि जब आप किसी बड़ी value से एक particular number को divide करेंगे, तो answer जो है, वो छोटा होगा, ठीक है, तो इसमें सबसे बड़ा number कौन सा हो गया, बताइए, सबसे बड़ा number कौन सा हो गया, सबसे बड़ा हो गया, 6 upon 11, और सबसे छोटा number कौन सा हो गया, जिसका denominator सबसे बड़ा होगा, वही सबसे छोटा होगा, उसका मतलब है, चलिए next question देखते है, arrange in ascending order, अब इसको asc ascending order में कैसे arrange करेंगे, जब आपको पता होगा कि इसमें बड़ा कौन सा है, चोटा कौन सा है, तो अब इसमें जो तरीका है, वो यह ही है, अगर numerator सबके सेम होते हैं, तो फिर, sorry, denominator सेम होते हैं, numerator सेम होते हैं, तो आप जच कर सकते हैं जल्दी से कि हाँ, यह होगा, otherwise आपको तो और 7 upon 2 is 3.6, तो आप ascending में इसको arrange कर सकता है, ascending means होता है, छोटे से बड़ा, तो अब आप जैसे की जानते है, 0.571, ठीक है, 571 किसकी value थी, 0.571, 4 upon 7, सबसे छोटा है, ठीक है, तो उसके बाद, इसके बाद, इससे बड़ा कौन सा है, 0.625, उससे बड़ा कौन सा है, 6 3.6, उसके बाद, कौन सा है, 3.6, तो यह हो गया, ascending order में, आपका arrange, उसके बाद आता है, आपका descending order में arrange करना है, तो 3.5, 4 upon 9, 8 upon 9, तो आपको इसको divide करना पड़ेगा, 3 upon 5 की value, 0.6 हो गई, उसके बाद, आपकी 8.9 की value, जो है वो, 0.888 हो गई, उसके बाद, 7 divided by 8 की value, 0.875 हो गई, तो आप कितना आसान होगे, आपको इसको arrange करना descending order में, descending order का मतलब होता है, बड़े से छोटा, वाहने सबसे पहले बड़ी value आईगी, उसके बाद, चोटी value आईगी, तो आप देख लिए, जब बड़ी value की इसकी थी, बड़ी value थी, 8 upon 9 की, 8 upon 9 कहां था, 8 upon 9 कहां है आपका, यह point, 888, सबसे बड़ी value, फिर इससे चोटी value यह, ठीक है, उससे चोटी value आपकी यह रही, ठीक है, उसके बाद, यह है अपकी, उससे चोटी value यह है, तो अब यह order यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, यह order यहाँ पर लिखा हुआ है, चलिए next question देखते हैं, type 2, find the simplest value of, अब इसकी simplest value, ऐससे questions कभी कभी आते हैं, बट आते हैं, ठीक है न, तो अब इसमें करना है, क्या होता है, आपको सबसे पहले यह वाले term आपको solve करना होता है, ठीक है, यह वाला term आपको solve करना है, उसके बाद फिर आपको यह वाला term solve करना होगा, जो answer आएगा, उसके यह वाला term जो answer आजाएगा, इसका ठीक है, चले है, देख लेते हैं, तो हमने सबसे पहले क्या किया, इसको हटा देते है, हमने सबसे पहले यह value यहां पर solve किया, यहां पर LCM लेके इसको solve किया, ठीक है, उसके बाद अब हमें क्या solve करना पड़ेगा, अब इसके बाद हमें पॉर्शन आपको solve हो के क्या जाएगा यह आजाएगा आपको इसको solve करना है यहां पर यह रहेगा और इसको solve करने के बाद आपको LCM लेके 1 upon 1-1 तो यह क्या हो जाएगा 1 upon 1-1-1-1 upon 1 plus 1 equals to 1-1 upon 2 1-1 upon 2 तो answer क्या जाएगा आपको 1 upon 2 चली next देख लेते हैं 1 divided by 1 upon 1 divided by 1 upon 1 divided by 1 upon 3 तो यह क्या हो जाएगा इडिवाइड आप जानते हैं डिवाइड में इस ऐसे multiply में change हो जाता और यह values जो हो उल्टी हो जाती है ठीक है तो सबसे पहले मैंने आपको बतायता है आपको इसको solve करना ठीक है इसके बाद आपको क्या करना है कि अब यहां से solve करकी क्या आगया आपका answer यह आगया अब उसके बाद आपको similarly जैसे यह solve किया था वैसे ही इसको भी solve करना है तो इसको solve करेंगे तो आपका क्या आजाएगा यह आजाएगा वन ये आपका बच क्या ठीक है तो इसको उल्टा कर देंगे फिर से तो क्या हो जाएगा वन इंटु थी अपॉन ठीक है तो आसर क्या जाएगा आपको थी चलिए अब यह आदा देख लेता है 17 एपॉन प्लस वन अपॉन फ्लस वन अपॉन फाइव इसको सॉल्व करता है देखि है इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप इसको यह उपर चला जाएगा ठीक है और ये और इसमें मल्टिप्लाई हो जाएगा ठीक है आप इसको सॉल्व कर लिजए क्या हो Cops गरेंगे इसकी वैल्यूज के यह आपके पास अब बच यह बच जाएगा उसके बाद आपको इसको फिर से लेके सॉल्व कर लेना तो क्या हो जागा 17 अपॉन 17 अपॉन 11 इसको नीचे बन मानी और क्रॉस कर दीजे तो यह क्या हो जागा बार लगा हुआ है ठीक है तो बार लगा हुआ है तो इसको कैसे सॉल्व करना है इसका अंजर है 7 अपॉन 9 तो अब यह क्या हुआ देखिए जीरो पॉइंट पी बार इसको बोलेंगे एको सुपी अपॉन क्यू तो ठीक है यह पहली कंडिशन हो गए अब यहां पर सपोस्ट करें दो वैलियू दे रखिए जीरो पॉइंट पी क्यू बार या फिर जीरो पॉइंट पी क्यू आर बार तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आपको बस क्या करना है जहां पर भी बार देखे वहां पर आपको क्या करना है अपॉन 9 कर देना है अगर एक वैल्यू है तो और अगर दो दिखे तो अपॉन 99 अगर तीन दिखे तो अपॉन ट्रफन नइन Primary कई तो अब क्या हो जाएगा देखे बोसरा कॉशन 0.8 और तो वे यह ओ looks थे decimal fraction है ठीक है देखिए क्योंकि यह वाली value जो है वो repeat नहीं हो रही है कि अवल 777 repeat हो रहा है तो देखिए इसको क्या करना है आपको 0.5 पर 7 बार equal to यह इस पूरे value को लेना है इसको क्या हो लेंगे PQ-5 जिसके ओपर बार नहीं होगा उतने गार यहांपे सी Minist nom उपन-90 इसका फॉर्मला देख लेता है एक बार देखें पी क्यू मैनिस पी ठीक है अब आप देखें यहां पर P Q के उपर बार था तो PQ मैन नहीं होगा उसको ही माइनस करेंगे हम तो PQR माइनस PQ upon 900 अब जितने जिसके उपर बार नहीं है उतने जिरो लिये जाएंगे यह भी मैंने बोला था तो यहां पर क्या हो जागा 900 ठीक है चलिए अब यह वाला कोशन देख लेते हैं इसका दूसरा फॉर्मुला कि P फिर QR के उपर अगर बार है तो क्या हो जागा PQR माइनस P upon double 90, two values के उपर बार है तो मैंने आपको बोला था जितने के उपर बार नहीं होगा उतनौ ही जिरो लिये जाएंगे तो इसको फिरसे repeat कर देता हूँ जितने बार होगे यहां होगा उतने ही आपको यहां पर 9 लगाने है ठीक है और जिसन पर नहीं होगा उतने 0 लगाने हैं याद रखिए इस बात को मैं फरसे बोलता हूँ कि जितनी ृचे पे बार होगा अटने आपको 9 लगाने है पॉन में और जितनी ंडिचे पे बार नहीं होगा उतने 0 लगाने है चल्ये अब कोशन देख लेता है न अब अच्छे से घ्लियर हो जाएगा यह प्को पीक्यू हो गया so on जिसो आपको यहां था और ज़िस पर बार है उतने का जी लगाए और जिस जिसके बाहर नहीं है उतने आपको यहां पे 0 लगाने है और जिसके बाहर है उतने आपको यहां पे 9 लगाने चलिए तो फिर इसको solve कर लेंगे तो आपका जो आज जाएगा इसकी value आजाएगी यह fraction में convert हो जाएगा चलिए आप अपने fourth type को देख लेते हैं word problems जिसको बोलते सब्सक्राइब करते हैं तो इसके बाद आपका एक value आजाएगी आगे आपकी विलेजर नहीं करते हैं देखिए उसके बाद आपका एक value आजाएगी आगे आपकी value 10.2 इसको अगर आप काटेंगे तो 5.6 आजाएगा अब क्योंकि आप जानते हैं गाओ एक है तो उसको हम पूरी value fraction में जो पूरी value consider करते हैं वो 1 मानते हैं अब नहीं आपे 1 मैंसे 15.6 को माइनस कर दिया तो यह क्या होगे 1.6 villagers do not work here unemployed है अब half part of the pole is white one by third part is blue के रतिहाई जो है वो blue है और जो बाकी का बचा हुआ उसकी value है 2 meter तो what is the length of the pole तो पूरी length क्या होगी pole की तो इनको add करते हैं तो यह क्या हो गया तो यह जागा 3 upon 2 3 plus 2 upon 6 तो 5 upon 6 हो जाएगा ठीक है यह केवल इतनी की value आई अभी तक इतनी की value आई है ठीक है यह इसकी value आई लेंथ कितनी थी 2 meter तो फिर 2 into 6 तो total length कितनी हो गई 12 meter वही आपका answer है 2 by 3 students of the class were present whose number was 40. 2 बटे 3 लोग present थे class में और जिनका number था 40 मानने 2 बटे 3 equals to 40 if 2 5th of the class are girls अब इसमें 2 by 5th class में जो है वो लड़किया है then find the total number of girls अब अब आपस में लड़कियों का number find करना है तो total number of students equals to into 2 by 3 equals to 40 ठीक है 2 by 3 की value जो थी 43 total number of student equals to 40 into 3 by 2 अभी ये क्यों क्यों किया क्यों कि ये cross multiply यहां पे हो जाएगा ठीक है तो total number of girls कितनी हुए girls कितनी थी है हमारे बास इसको solve करके कितना आया ये 80 times cut जाएगा इससे 8 times 8 threes are 24 तो 60 into 2 upon 5 equals to 24 ये आपका answer है answer मतलब लड़किया कितनी थी पूरी 24 one third of a sum of money is greater by 12 than 1 by 4th of the money इसका मतलब हुआ कि एक बटे 3 भाग है ना पैसे का sum जो है वो 12 जादा बढ़ा है कितने जादा बढ़ा है 1 by 4th of the money कितने जादा बढ़ा है 1 by 4 ठीक है तो बड़ी मैंसे चोटी value को हमने minus कर दिया तो equals to 12 equal put कर दें ता बढ़ा था 12 बढ़ा था 4x minus 3x upon 12 equals to 12 तो अब यहां से क्या हो जागा ठीक है मेरी जगा पे तूँ और तेरी जगा पे मैं of the sum of récip folह of 3 upon 5 and 7 upon 3 देखे find the recipe for all of the sum of recipe for quals recipe for all fit कराना है किसी भी सम का माने 3 upon 5 का recipe for all करना है प्र उसका पास 7 upon 3 का recipe for all करने को बूला था तो 5147 तो अब इसके भी राइब करना था क्योंगी कोशन में रखा था तो यह क्या हो जाएगा आपका 21 इवन अपन 44 जो एलेच यह को डिया है यह यह O सू इसके माने इस को हमने इसके कर दिया है तो A प्लस B एक इकोस तो फीक निए अब इसको सॉल कर लेता है हम यहां से हमने क्या किया इसको कॉमन ले लिया मनने c के और a के और b के, तो यह एक side लेख दिये est씨 साइड लेख दिये तो अब यह क्या हो जाएगा हहा से सब्सक्राऍब करेंगे 2y2 mí यहां से हमने k constant ले लिया कि common ले लिया तो a plus b plus c यहां पर बच गया है यह तो बाहर चला गया है यह बाहर चला गया यहां पर a plus b plus c बच गया यहां पर a plus b plus c यह कट जाएगा इससे तो एक k की value क्या हो गए 2 ठीक है चलिए एक question और देख लेते हैं आगरी find the question when 1 by 2 minus 1 by 4 plus 1 by 5 minus 1 by 6 divided by इतना तो answer क्या आएगा देखे divide dividend equals to 1 by 2 ठीक है हमें इसको इससे divide करना थो तो यह dividend है है ना और divide होना तो यह divisor है है ना divide करेगा तो यह क्या होगा डिवाइजर हो गया आपका तो अब इसकी value हमने इसको solve कर लेंगे तो यह क्या हो जाएगा इसको हम इससे divide कर देंगे इस value को हमारे पास question आ जाएगा तो question आ जाएगा तो उसका क्या answer हो जाएगा आपका इसको क्रॉस हो जाएगा यहांसे क्या उसके से हो जाएगा क्योंकि आपी डिवाइड है तो यह value जो है रेसी प्रोक्रेट हो जाएंगे और यह 51 अपॉन 10 उसको हम whole में लिख देंगे तो 5 whole बन अपॉन 10 इसका जो हो जाएगा ठीक है तो फिर थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग